हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study Nonstop चैनल पर। दोस्तों, ये General Science Practice Set का सातवां पार्ट है और इसमें हम लोग General Science के 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सभी क्वेश्चंस बहुत महत्वपूर्ण हैं क्योंकि सभी क्वेश्चंस मैंने एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस सेलेक्ट किए हैं और इसी तरह के क्वेश्चंस रेलवे में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप इस वीडियो का PDF चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा हमारे Telegram चैनल ज्वाइन करने का, या फिर आप Telegram पे सर्च कर सकते हैं study Nonstop, ठीक है, study Nonstop ऑफिशियल नाम से हमारा Telegram चैनल है, जहाँ जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे मैं PDF जो है सारी अपलोड कर देता हूँ। और इसके अलावा वहाँ पे आपको मान लीजिए यूट्यूब में कभी-कभी नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो वहाँ पे सारी वीडियोस का लिंक मैं शेयर कर देता हूँ, जहाँ से आप वीडियोस भी देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, चार कार्बन परमाणु वाले हाइड्रोकार्बन के साथ जुड़ने वाला उपसर्ग क्या होगा? उपसर्ग यानी कि प्रीफिक्स जो शुरुआत में लगता है, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं? जो कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर के जो कंपाउंड बनते हैं उनको हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और इसमें जो है इनका जो नेमिंग सिस्टम होता है वो अगर आप एक बार समझ लेंगे तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आप आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। तो इनमें जो प्रीफिक्स लगता है वो किस तरह से लगता है? प्रीफिक्स यानी जो शुरुआत में लगता है। तो शुरुआत में अगर कार्बन का एक एटम है किसी कंपाउंड में तो लगता है मेथ, और अगर कार्बन का दो एटम है तो क्या लगता है? एथ लगता है। तीन एटम है कार्बन का तो क्या लगता है? प्रोप। और चार एटम है कार्बन का तो लगता है ब्यूट। पांच एटम है तो लगता है पेंट। और छः एटम है तो लगता है, कार्बन का छः एटम है तो हेक्स लगता है। इसके आगे भी है लेकिन इतना ही आप याद रखेंगे तो इतना काफ़ी है, ठीक है। और अगर सफिक्स की बात करें, सफिक्स क्या लगता है यानी कि अंत में क्या लगता है, तो अंत में अगर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है तो वहाँ पे लगता है एन, ये एल्केन फैमिली का कंपाउंड होता है सिंगल बॉन्ड। और अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होता है तो वहाँ पे क्या लगता है, वहाँ पे लगता है ईन, ठीक है, ये एल्कीन फैमिली का कंपाउंड होता है। अगर कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है तो वहाँ पे क्या लगता है, तो वहाँ पे आइन लगता है, ठीक है, वो एल्काइन फैमिली का कंपाउंड होता है। तो यहाँ पे जो है एक एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए सी टू एच सिक्स है, ठीक है, सी टू एच सिक्स है, तो यहाँ पे कार्बन के दो एटम है, ठीक है, और यहाँ पे हाइड्रोजन सिक्स हाइड्रोजन जो है इस तरह से अरेंज होंगे। और यहाँ कार्बन कार्बन के बीच में आप देख रहे हैं सिंगल बॉन्ड है, तो यानी कि यहाँ पे लास्ट में क्या लगेगा, एन लगेगा। और कार्बन के कितने एटम है, दो एटम है, तो यहाँ पे शुरुआत में क्या लगेगा, एथ लगेगा, तो ये क्या हो जाएगा, एथेन, ठीक है, एथेन हो जाएगा।
तो सी टू एच सिक्स क्या हो जाता है? एथेन हो जाता है। और यहाँ पे पूछा गया है चार कार्बन परमाणु वाले हाइड्रोकार्बन में शुरू में उपसर्ग क्या लगेगा? तो चार कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन में क्या लगेगा? चार कार्बन वाले में ब्यूट लगेगा, ठीक है। ब्यूट यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा, ब्यूट। अगर मान लीजिए कार्बन के चार एटम है और उनके बीच में सिंगल बॉन्ड है तो ब्यूटेन होगा वो, अगर डबल बॉन्ड है तो ब्यूटीन होगा, अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो क्या होगा? ब्यूटाइन होगा, इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ब्यूटेन। अगला क्वेश्चन है, तत्वों ए बी सी डी और ई का परमाणु क्रमांक दो तीन सात दस और तीस, इनमें से कौन सा तत्व समान आवर्त से संबंधित होता है? तो समान आवर्त के जितने भी तत्व होते हैं उनकी अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं उनका, तो उनके कक्षों की संख्या समान होती है। तो हम इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर लेंगे तो जिनके कक्षों की संख्या समान होगी वो समान आवर्त के तत्व होंगे। तो इसका हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं। तो पहला जो है ए, इसका जो है परमाणु क्रमांक कितना है? दो है। और बी का कितना है? तो बी का तीन है, ठीक है। सी डी ई लाइन से इनका परमाणु क्रमांक लिख लेते हैं, दो तीन, फिर सात, फिर दस, फिर तीस, इस तरह से इनका परमाणु क्रमांक है। और इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो पहली जो कक्षा होती है के होती है, दूसरी कक्षा एल होती है, तीसरी कक्षा एम होती है और चौथी कक्षा एन होती है। तो इसमें जो है पहली कक्षा में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, तो इसको टू एन स्क्वायर फॉर्मूले से हम निकालते हैं। पहली कक्षा का निकालने के लिए एन की जगह वन रखते हैं, दूसरी कक्षा का निकालने के लिए हम एन की जगह टू रखते हैं। तो इस तरह से जब सॉल्व करते हैं तो के सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं आप करेंगे, करके देखिएगा तो मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। एल सेल में निकालेंगे तो आठ इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम हो सकते हैं, एम सेल में निकालेंगे तो अट्ठारह हो सकते हैं, एन सेल में निकालेंगे तो बत्तीस इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें जो पहला है ए, इसका परमाणु क्रमांक कितना है? दो, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? दो पहली कक्षा में हो जाएंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन इसके खत्म हो गए, तो यानी कि इसकी एक ही कक्षा बनेगी। और जो बी है, बी कंपाउंड, तो यहाँ पे जो है पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन हो गए और एक इलेक्ट्रॉन बचा जो कि एल कक्षा में हो जाएगा, एल सेल में हो जाएगा, ठीक है। और जो सी है तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन बचे जो दूसरी कक्षा में हो जाएंगे। डी की बात करें तो दो और आठ, ठीक है, तो यहाँ इन तीनों की दो दो कक्षाएं हो गई। और ई की बात करें तो इसका परमाणु क्रमांक कितना है? तीस है, तो दो पहली कक्षा में, दूसरी कक्षा में आठ, दो आठ दस, तीसरी कक्षा में मैक्सिमम अट्ठारह हो सकते हैं, तो यहाँ पे अट्ठारह हमने कर दिया, दो आठ दस अट्ठारह कितना हो गया? अट्ठाईस। अभी भी दो इलेक्ट्रॉन बचे हैं जो कि आखिरी कक्षा में हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आखिरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होंगे और इसकी कक्षाएं कितनी होंगी तो चार कक्षाएं आप देख सकते हैं हो गई।
ठीक है, तो यहाँ पे समान आवर्त के तत्व तो कौन से होंगे? जिनकी कक्षाएं समान होगी, कक्षाओं की संख्या समान होगी। तो आप देख सकते हैं बी, सी और डी, ये जो तीनों तत्व हैं इनकी कक्षों की संख्या कितनी है? दो दो कक्षाएं तीनों की हैं, तो यानी कि ये समान आवर्त के तत्व हैं। और कौन से आवर्त के ये तत्व होंगे? तो ये दूसरे आवर्त के, ठीक है, दूसरे आवर्त के ये तत्व होंगे, क्योंकि इनकी कक्षाएं जो है दो दो कक्षाएं हैं, तो ये दूसरे आवर्त के तत्व हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, सी, डी, यहाँ पे दूसरा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, ये समान आवर्त के तत्व होंगे। अगला क्वेश्चन है, सिक्स किलोग्राम द्रव्यमान और 480 जूल स्थितिज ऊर्जा वाली एक वस्तु को ऊंचाई पर रखा गया है, तो जमीन से उस वस्तु की ऊंचाई को ज्ञात करें। तो यहाँ पे जो है एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान कितना है, एम दिया गया है सिक्स किलोग्राम, और स्थितिज ऊर्जा का मान दिया गया है, पोटेंशियल एनर्जी का मान दिया गया है 480 जूल दिया गया है। ठीक है, ऊंचाई हमें निकालना है, एच का मान हमें निकालना है। तो आपको मालूम है पोटेंशियल एनर्जी यानी स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, M into G into H. ठीक है, तो एम जो है कितना है, सिक्स किलोग्राम है, जी का मान हम दस ले लेंगे यहाँ पे। ठीक है, और एच हमें निकालना है तो एच हमने ऐसे लिख लिया, और पोटेंशियल एनर्जी इधर दिया गया है चार सौ अस्सी जूल है। ठीक है, तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच इक्वल टू चार सौ अस्सी अपॉन सिक्स इंटू टेन इधर आ गया। इसको सॉल्व करेंगे तो छः से ये अड़तालीस जो है आठ बार गया, तो आठ मीटर जो है इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आठ मीटर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, यहाँ पे आठ मीटर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 6.2 सेंटीमीटर है तो इसकी फोकस लंबाई क्या होगी। तो एक अवतल दर्पण है, ये एक अवतल दर्पण है, तो इसकी वक्रता त्रिज्या क्या होती है, तो पहले ये एक कांच का गोला रहा होगा, उसमें से इतना हिस्सा काट करके अलग कर दिया गया और इधर पॉलिश कर दी गई, तो ये बन गया एक अवतल दर्पण। और ये जो पहले गोला रहा होगा इसका कोई सेंटर रहा होगा, तो ये जो सेंटर होता है इस गोले का उसको कहते हैं वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र कहते हैं या सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। ठीक है, जिसको हम सी से प्रदर्शित करते हैं। और सेंटर ऑफ कर्वेचर से ये जो अवतल दर्पण है इसके बीचों बीच में जो है पोल होता है, एक बिंदु होता है जिसको पोल कहते हैं। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पोल तक की जो दूरी होती है इसको वक्रता त्रिज्या कहते हैं, इसको हम आर से प्रदर्शित करते हैं। और फोकस बिंदु जो होता है वो जो त्रिज्या है वक्रता त्रिज्या इसका आधा होता है, क्योंकि वो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीचों बीच में कोई बिंदु होता है उसको फोकस बिंदु कहते हैं, तो वो रेडियस का आधा होता है। तो यहाँ पे रेडियस कितनी दी गई है, 6.2, तो रेडियस का हम आधा कर देंगे। ठीक है, फोकस बिंदु equal to R upon two हो जाएगा, तो यानी 6.2 अपॉन टू हो जाएगा। टू से डिवाइड होगा तो ये कितना हो जाएगा, 3.1। ठीक है, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो गया 3.1 सेंटीमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सजीवों में आनुवंशिकता के सिद्धांतों के प्रतिपादन में योगदान दिया था? तो आनुवंशिकता के सिद्धांतों के प्रतिपादन में किसने योगदान दिया था? तो अठारह ईस्वी में मेंडल ने मेंडल ने जो है आनुवंशिकता के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया था और इसके लिए इन्होंने किस पौधे पर प्रयोग किया था? तो मटर के पौधे पर इन्होंने प्रयोग किया था, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, ग्रेगर मेंडल, ठीक है। इन्होंने आनुवंशिकता के नियमों का प्रतिपादन किया था। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसके कारण स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं की दीवार मोटी होती है? तो स्क्लेरेन्काइमा आपको पता है कि ये जो है सरल ऊतक का एक प्रकार होता है पौधों में। तो ये जो है पौधों को मजबूती प्रदान करता है और इसकी जो कोशिकाएं होती हैं मृत कोशिकाएं होती हैं और ये किससे बनी होती हैं? तो ये सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज और लिग्निन से बनी होती हैं। लेकिन इसकी जो दीवार मोटी होती है वो लिग्निन के कारण मोटी होती है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, लिग्निन के कारण इसकी दीवार मोटी होती है, ठीक है। ये पौधों को मजबूती प्रदान करता है स्क्लेरेन्काइमा। जो पौधे होते हैं आप देखते हैं जो मैच्योर हो जाते हैं पौधे, तो उनकी छाल जो होती है मोटी सी बाहर जो है कवर करके रखती है कठोर सी, तो वो क्या होती है? वो स्क्लेरेन्काइमा ही होती है। या नारियल जो होता है, नारियल का जो खोल होता है कठोर सा, वो स्क्लेरेन्काइमा होता है, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई क्या है? तो ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई क्या होती है? किलोवाट घंटा, ठीक है। किलोवाट घंटा जो बिजली का बिल आता है वो यूनिट में होता है, तो एक किलोवाट घंटा जो है एक यूनिट के बराबर होता है। तो ये जो है ऊर्जा की इकाई होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, किलोवाट घंटा। और ऐसे ऊर्जा की एसआई यूनिट क्या होती है? तो ऊर्जा की एसआई यूनिट क्या होती है? जूल होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पौधे के बीज में एक खाद्य भंडार के रूप में कार्य करता है। तो पौधे के बीज में खाद्य भंडार के रूप में कौन कार्य करता है? तो बीज पत्र। बीज पत्र क्या होते हैं? तो जो पौधों के बीज होते हैं, आप जैसे मटर का बीज ले लीजिए, तो ये मटर है, तो इसको अगर आप देखेंगे खोल करके तोड़ेंगे इसको, तो ये दो भागों में डिवाइड हो जाता है, इसकी दो दालें हो जाती हैं। तो यही जो है खाद्य भंडार के रूप में कार्य करती हैं, तो इनको क्या कहते हैं? बीज पत्र। तो ये जो है मटर का पौधा जैसे हो गया, मटर हो गया, मूंगफली हो गया, और इसके अलावा जो है और भी जो दालें होती हैं जैसे चना हो गया, तो ये जो है द्विबीजपत्री पौधे होते हैं, क्योंकि इनका जो बीज होता है ये दो भागों में बटा होता है, दो बीज पत्र होते हैं इसमें। लेकिन कुछ जो है एक बीज पत्ती भी होते हैं, एक बीज पत्ती पौधे भी होते हैं जिनका जो बीज पत्र होता है वो दो भागों में नहीं बटा होता है, उस उनका एक ही बीज पत्र होता है। जैसे कि मक्का है, मक्का है और गेहूं है, चावल है, ये सब जो है एक बीजपत्री पौधे होते हैं, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, बीज पत्र। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो है तो यह आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त से संबंधित है? तो कोई तत्व है जिसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो है, दो आठ दस दो बारह, यानी कि इसका परमाणु क्रमांक कितना होगा? बारह, और बारह होता है मैग्नीशियम का। तो मैग्नीशियम आपको मालूम है कि ये जो है सेकेंड ग्रुप का तत्व होता है, सेकेंड ग्रुप का। लेकिन जो है यहाँ पे ग्रुप नहीं, आवर्त पूछा गया है, तो ये थर्ड आवर्त का तत्व होता है, सेकेंड ग्रुप का होता है और तीसरे आवर्त का, ठीक है, थर्ड पीरियड का होता है। तो यहाँ पे ये मैग्नीशियम की स्थिति होती है। इसके ऊपर जो है सेकेंड जो आवर्त होता है उस वहाँ पे कौन सा होता है? बी ई यानी बेरिलियम होता है, ठीक है। और सेकेंड ग्रुप में जो पहला आवर्त होता है वो खाली होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बेरिलियम, मैग्नीशियम, उसके बाद जो है कैल्शियम होता है फोर्थ आवर्त में। तो यहाँ पे आपको ये सब ना भी पता हो तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसका दिया गया है तो आप देख सकते हैं तीन कक्षाएं हैं, तो तीन कक्षाएं हैं तो यानी कि ये तीसरे आवर्त का तत्व है, इसको आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को एक निश्चित ऊंचाई से भूमि पर गिराया जाता है, जब ये भूमि को छूती है तो इसमें होगी। तो कोई वस्तु है जब इसको गिराया जाता है, जब ये गिरती है और जमीन को जब एकदम टच कर रही होती है उस समय जो है इसमें कौन सी ऊर्जा होगी ये पूछा गया है। गतिज ऊर्जा होती है या स्थितिज ऊर्जा या रासायनिक ऊर्जा या तापीय ऊर्जा। तो जब कोई वस्तु ऊंचाई पर होती है, ठीक है, ऊंचाई पर जब होती है तो इसमें जो है स्थितिज ऊर्जा होती है। स्थितिज ऊर्जा होती है किसी वस्तु की स्थिति के कारण जो है उसके अंदर स्थितिज ऊर्जा होती है, और ये किसके बराबर होती है? M into G into H के बराबर होती है, यानी कि एम जितना इसका द्रव्यमान है, G gravity 9.8 metre per second square के हिसाब से जो है इतने एक्सेलरेशन से धरती इसको अपनी ओर खींच रही, तो ये ग्रेविटी हो गई, और इंटू एच यानी जितनी ऊंचाई पर रखी है। लेकिन जैसे जैसे जब इसको हम छोड़ देते हैं, जैसे जैसे ये नीचे आती है वैसे वैसे इसकी स्थिति ऊर्जा कम होती जाती है, क्योंकि ऊंचाई यहाँ पे कम होती जाएगी, ऊंचाई कम होती जाएगी और गतिज ऊर्जा बढ़ती जाएगी, क्योंकि जो है गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू क्या होता है, half into M into V square, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा बढ़ती जाएगी क्योंकि इसका वेग बढ़ता जाएगा, एक्सेलरेशन के कारण जो ग्रेविटी है इसके एक्सेलरेशन के कारण इसका वेग बढ़ता जाएगा, और जैसे जैसे वेग बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे ये नीचे आती जाएगी वैसे वैसे वेग बढ़ता जाएगा और गतिज ऊर्जा उसकी बढ़ती जाएगी। और जब ये लास्ट में होगी, एकदम छू रही होगी धरती को, उस समय इसकी स्थितिज ऊर्जा जीरो हो जाएगी, क्योंकि ऊंचाई जो है जीरो हो जाएगी, एच का मान जीरो हो जाएगा, जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। लेकिन उस समय जो है इसकी, इसका वेग जो है सबसे ज़्यादा होगा मैक्सिमम, जिस समय टच कर रही होगी उसी ठीक उसी समय तो इसका वेग सबसे ज़्यादा होगा, तो उस समय गतिज ऊर्जा इसकी मैक्सिमम होगी, ठीक है। तो इसमें जो है गतिज ऊर्जा होगी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गतिज ऊर्जा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पारा का अयस्क है? तो पारा का इसमें से अयस्क है सिनेबार। ठीक है, सिनेबार इसका फॉर्मूला होता है एच जी एस। ठीक है, और पारा की बात करें तो पारा का सिंबल क्या होता है? एच जी होता है। और ये सामान्य ताप पर लिक्विड के फॉर्म में होता है, लिक्विड की अवस्था में होता है, द्रव अवस्था में। और आर्सेनिक जो है यहाँ पे क्या है, आर्सेनिक आपको मालूम है कि ये उपधातु होता है, मेटलॉइड होता है। ठीक है, जो पीरियोडिक टेबल में जिग जैग लाइन होती है उसमें ये आता है आर्सेनिक। स्टिबनाइट की बात करें तो स्टिबनाइट जो है ये भी अयस्क होता है, किसका होता है? तो ये एंटीमनी का अयस्क होता है, एंटीमनी का ये अयस्क होता है। बॉक्साइट की बात करें तो इसका पता ही होगा आपको, एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? पारा का अयस्क क्या है? सिनेबार। अगला क्वेश्चन है, इनमें से एनिलिडा वर्ग से संबंधित कौन नहीं है? तो एनिलिडा संघ के जो प्राणी होते हैं इनकी एक पहचान होती है। क्या पहचान होती है? ये खंडों से मिलकर के बने होते हैं, जैसे केचुआ है, जोंक है, ये छोटे छोटे खंडों से मिलकर के बने होते हैं इस तरह से। ठीक है, तो ये जो है एनिलिडा संघ के प्राणी होते हैं। तो केचुआ हो गया आपका, और नेरिस और जोंक, ये सब एनिलिडा संघ के प्राणी होते हैं। एस्केरिस जो है ये एनिलिडा संघ का प्राणी नहीं है, ये है निमेटोडा संघ का प्राणी। निमेटोडा संघ का प्राणी होता है जिसको एस्केलमेंथीज संघ भी कहते हैं। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, निमेटोडा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन एक सह संयोजक अणु नहीं है? तो सह संयोजक अणु यानी कि सह संयोजक यौगिक कौन होते हैं? जो आपस में इलेक्ट्रॉन शेयर करके यौगिक बनाते हैं उनको सह संयोजी यौगिक कहते हैं। जो इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान करके यौगिक बनाते हैं उनको विद्युत संयोजी यौगिक कहते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे एच टू ओ दिया गया है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन के दो एटम हैं और ऑक्सीजन का एक एटम है। तो हाइड्रोजन की बात करें तो इसकी आखिरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है और ऑक्सीजन की आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो दो चार दो छः। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपस में ये यौगिक क्यों बनाते हैं दोनों तत्व? क्योंकि इनको अपनी आखिरी कक्षा को स्टेबल करना होता है, ठीक है, स्थायी करना होता है। तो या तो अगर आखिरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन हो जाए या आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए तो इनकी कक्षा जो है पूर्ण हो जाती है। तो उसी के लिए जो है आपस में ये रिएक्शन करके ये कंपाउंड बनाते हैं। तो हाइड्रोजन जो है चाहेगा एक इलेक्ट्रॉन है इसकी आखिरी कक्षा में तो दो हो जाए, और ऑक्सीजन क्या चाहेगा छः इलेक्ट्रॉन है तो आठ हो जाए। ठीक है, तो इसके लिए आपस में ये शेयर कर लेंगे। हाइड्रोजन जो है ऑक्सीजन से एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा तो इस तरह से इसके सर्किल में दो इलेक्ट्रॉन हो गए। ये वाला हाइड्रोजन भी इसी तरह से शेयर करेगा तो इसके भी सर्किल में दो इलेक्ट्रॉन हो गए, और ऑक्सीजन जो है ऑक्सीजन भी जो है इस तरह से शेयर करेगा हाइड्रोजन के साथ, मतलब एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन और एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन। जब इसको ज़रूरत है तो ये ले लेगा, जब ऑक्सीजन को ज़रूरत है तो ये ले लेगा। इस तरह से ये शेयरिंग हो गई, आपस में एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया, ठीक है, दोनों ने, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ने। तो यहाँ पे दोनों की आखिरी कक्षा में अब आठ इलेक्ट्रॉन दोनों के सर्किल में हो गए। आप ऑक्सीजन का देखेंगे तो दो दो, चार और दो छः और यहाँ पे ये सात, ये आठ और इसी तरह हाइड्रोजन के भी सर्किल में दो इलेक्ट्रॉन हो गए। ठीक है, तो ये जो है क्या है, सहसंयोजी बंधन है, सहसंयोजी बंधन है, ठीक है, जिसको कोवैलेंट बॉन्ड कहते हैं। तो इस तरह से बने यौगिक क्या होते हैं, सहसंयोजी यौगिक होते हैं। तो एच टू ओ जो है ये सहसंयोजी यौगिक है। इसी तरह से एन एच थ्री और सी एच फोर भी ये जो है ये सब जो है कोवैलेंट कंपाउंड बनाते हैं, तो ये भी सहसंयोजी यौगिक है। और कैल्शियम ऑक्साइड की बात करें तो कैल्शियम और ऑक्सीजन से मिलकर के बना है। कैल्शियम की आखिरी कक्षा में जो है कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसकी आखिरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है, और ऑक्सीजन की आखिरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसकी आखिरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पे कैल्शियम चाहेगा दो इलेक्ट्रॉन का दान कर दे तो इसकी जो है आखिरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन जो इससे पहले वाली कक्षा होगी उसमें आठ इलेक्ट्रॉन बचे रहेंगे, और ऑक्सीजन को छः इलेक्ट्रॉन है आखिरी कक्षा में, दो इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो इसके आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो जाएंगे। ठीक है, तो ये जो है दो इलेक्ट्रॉन का दान कर देगा तो इसके ऊपर प्लस टू का चार्ज आ जाएगा, और ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा तो इसके ऊपर माइनस टू का चार्ज आ जाएगा। तो यहाँ पे इसने प्लस टू इलेक्ट्रॉन दान किए, इसने ग्रहण किए दो इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो इस तरह से जो यौगिक बनता है उसको क्या कहते हैं, विद्युत संयोजी यौगिक कहते हैं। तो यहाँ पे यही पूछा गया कौन सा संयोजक अणु नहीं है, तो कैल्शियम ऑक्साइड ये सहसंयोजी नहीं है, विद्युत संयोजी यौगिक है। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, 240 वोल्ट वोल्टेज और 0.6 एम्पियर धारा वाले एक विद्युत बल्ब की पावर क्या होगी। तो इजी सा क्वेश्चन है, पावर निकालने के लिए फॉर्मूला होता है P equal to V into I। ठीक है, तो V यानी वोल्टेज, I यानी कि करंट एम्पियर। ठीक है, तो P equal to क्या हो जाएगा, V का मान दिया गया 240 वोल्ट और I का मान दिया गया 0.6 एम्पियर। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 240 को 0.6 से, तो यहाँ पे ये हो जाएगा 144.0। ठीक है, तो 144 जो है वाट इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, ईका एल्युमिनियम को आधुनिक आवर्त सारणी के किस धातु के रूप में नामित किया गया था? तो ईका एल्युमिनियम क्या है, तो जो मेंडलीफ साइंटिस्ट थे इन्होंने आवर्त सारणी बनाई थी, तो आवर्त सारणी में इन्होंने कुछ जगह छोड़ दी थी पहले से। ठीक है, इन्होंने तीन जगह छोड़ी थी और इसके बारे में इन्होंने भविष्यवाणी की थी कि इसकी जगह पे जो तत्व आएंगे उनकी प्रॉपर्टीज कैसी होगी। तो इन्होंने पहले से नाम भी दे रखा था कि इनका नाम क्या होगा, तो पहले का नाम दिया था इन्होंने ईका एल्युमिनियम, ठीक है, और दूसरे का नाम दिया था ईका बोरोन, ईका बोरोन, तीसरे का नाम दिया था ईका सिलिकॉन।
तो ईका एल्युमिनियम का मतलब है कि एल्युमिनियम के नीचे इन्होंने जगह छोड़ी थी और उसका नाम इन्होंने ईका एल्युमिनियम रख दिया। बाद में जो है जब इन तत्वों की खोज हुई तो जैसा कि मेंडलीफ ने बताया था कि इनकी प्रॉपर्टीज़ किस तरह से होंगी, लगभग उसी तरह की प्रॉपर्टीज़ इन तत्वों की थी और इनका, इनकी जब खोज हुई तो इन तत्वों का नाम क्या रख दिया गया नई आधुनिक आवर्त सारणी में, तो वही यहाँ पे बताना है। तो ईका एल्युमिनियम का नाम हो गया था गैलियम, गैलियम। और ईका बोरोन का नाम क्या रखा गया, ईका बोरोन का नाम रखा गया स्कैंडियम, ठीक है, स्कैंडियम। और ईका सिलिकॉन की जगह हो गया जर्मेनियम, ठीक है। तो तीनों का आप याद रखिएगा, तीनों में से पूछा जाता है अक्सर कोई भी, तो ये हो गया जर्मेनियम, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ईका एल्युमिनियम की जगह किसको नामित किया गया, गैलियम को, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तत्व में उच्च आयनीकरण ऊर्जा है? तो आयनीकरण ऊर्जा क्या होती है, एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो ऊर्जा खर्च होती है उसी को क्या कहते हैं, आयनन ऊर्जा कहते हैं या आयनीकरण ऊर्जा कहते हैं। तो हमारी जो पीरियोडिक टेबल है इसमें जब आप बाएं से दाएं जाते हैं आवर्त में, बाएं से दाएं जाएंगे तो क्या होगा, आयनीकरण ऊर्जा बढ़ती है, इंक्रीज होती है। और जब ऊपर से नीचे आते हैं ग्रुप में, ऊपर से नीचे आते हैं तो ये जो है घटती है, ठीक है। तो ये जो है पीरियोडिक टेबल के जो ट्रेंड है इनको भी आप याद रखिएगा। तो जैसे कि ये आयनीकरण का जो है, आयनीकरण ऊर्जा का ट्रेंड है, बाएं से दाएं जो है बढ़ती है, ऊपर से नीचे घटती है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा इसका, बाएं से दाएं बढ़ती है तो यानी सबसे दाईं तरफ जो होगा उसकी जो है सबसे ज़्यादा होगी। तो जो आवर्त सारणी है उसमें सबसे दाईं तरफ कौन होता है, हीलियम होता है, हीलियम होता है। अट्ठारहवां ग्रुप जो है सबसे दाईं तरफ होता है, ठीक है। और ऊपर से नीचे घटती है तो ऊपर से नीचे घटती है यानी सबसे ऊपर जो होगा तो अट्ठारहवें ग्रुप में सबसे ऊपर क्या होता है, हीलियम होता है। उसके बाद जो है नियॉन होता है। तो जो है सबसे ऊपर जो सबसे ज़्यादा होगी, जितना नीचे जाएंगे वो घटेगी, यानी कि हीलियम की जो है सबसे ज़्यादा होगी आयनीकरण ऊर्जा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, हीलियम। अगला क्वेश्चन है, त्वरण की विमा होती है। तो त्वरण यानी एक्सेलरेशन, इसका विमेय सूत्र यानी कि डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा बताना है। तो त्वरण की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। ये एक्सेलरेशन की जो है यूनिट होती है। तो विमेय सूत्र क्या होता है कि इसको हम एल एम टी के फॉर्मेट में लिखते हैं। एल यानी कि लेंथ यानी कि लंबाई, एम यानी कि मास यानी कि द्रव्यमान, और टी यानी कि टाइम। तो यहाँ पे एम दिया गया है, एम जो है ये लेंथ होता है, मीटर की जो है लेंथ की यूनिट होती है। तो यहाँ पे लेंथ की पावर क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, क्योंकि यहाँ मीटर जो है, मीटर की पावर समझ लीजिए वन है, अगर कुछ नहीं है तो वन है। ठीक है, मास यानी द्रव्यमान, तो इसमें द्रव्यमान तो है नहीं कुछ, ठीक है, मीटर है और सेकेंड है, यानी कि मीटर क्या हो गया, लेंथ हो गई, सेकेंड क्या हो गया, टाइम हो गया, टाइम की यूनिट। तो लेंथ है और टाइम है, मास की पावर क्या हो जाएगा, मास नहीं है तो जीरो हो जाएगा, मास की पावर जीरो हो गया। ठीक है, टाइम की पावर कितना होगा, तो टाइम का पावर जो है यहाँ पे टू है, लेकिन ये बटे में है। ठीक है, तो जब बटे में है तो इसको ऊपर लाएंगे तो माइनस टू हो जाएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, त्वरण की यूनिट मीटर पर सेकेंड की पावर माइनस टू, तो यहाँ पे टी की पावर जो है माइनस टू हो जाएगी। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, एल की पावर वन, एम की पावर जीरो, टी की पावर माइनस टू, और ये किसमें है, ऑप्शन ए में है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेगिस्तानी पौधों की बाह्य त्वचा पर मोम जैसे पदार्थ की परत पाई जाती है, ये पदार्थ क्या होता है? तो जो रेगिस्तानी पौधे होते हैं इनको क्या कहते हैं, मरुद्भिद कहते हैं या जीरोफाइट कहते हैं। और रेगिस्तान में आपको पता है कि पानी की कमी होती है, तो वाष्पोत्सर्जन जो होता है उसके दौरान पानी का नुकसान ज़्यादा ना हो, इसके लिए जो रेगिस्तानी पौधे हैं इनकी बाहरी त्वचा पर मोम जैसी एक परत होती है। ठीक है, और ये परत किसकी होती है, तो ये क्यूटिन की होती है, क्यूटिन। ये पदार्थ क्या होता है, क्यूटिन होता है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्यूटिन। अगला क्वेश्चन है, एक घर में एक महीने के दौरान 150 यूनिट की ऊर्जा का प्रयोग किया गया, जूल में इस ऊर्जा की मात्रा क्या होगी? तो यूनिट में दिया गया है 150 यूनिट। ठीक है, इसको हम 150 किलोवाट घंटा भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक यूनिट यानी कि एक किलोवाट घंटा। ठीक है, तो जो एक किलोवाट घंटा होता है ये किसके बराबर होता है, अगर हम इसको जूल में कन्वर्ट करें तो ये होता है three point six into ten to the power six joule. ठीक है, तो यहाँ पे जूल में ही इस ऊर्जा को कन्वर्ट करना है किसको, 150 जूल को, सॉरी 150 किलोवाट घंटा को या 150 यूनिट को। तो यहाँ पे three point six into ten to the power six में 150 का मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, 150 का जब 3.6 में मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा five four zero point zero into ten to the power six हो गया यहाँ पे। और इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, अगर इस पॉइंट को हम दो अंक तक इधर खिसका दें तो यहाँ टेन की पावर दो अंक बढ़ जाएगी। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पे five point four into ten to the power eight भी इसको लिख सकते हैं। ठीक है, जूल। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा five point four into ten to the power eight joule.
अगला क्वेश्चन है, दो सतहों के बीच अनियमितताओं के परिणाम स्वरूप होता है। तो कोई भी दो सतह हो, ये एक सतह है, दूसरी सतह मान लीजिए ये है, तो इनके बीच में जो अनियमितताएं होती हैं, कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस इसमें ज़रूर होता है। इनके जो पार्टिकल्स होते हैं, चाहे कितनी भी स्मूथ सतह हो, इनमें कुछ ना कुछ जो है डिस्टर्बेंस होता है, वो हमें दिखाई नहीं देता है। ठीक है, तो इनकी डिस्टर्बेंस जो अनियमितताएं होती हैं, इनके कारण क्या होता है यहाँ पे, तो इनकी इनके बीच में घर्षण बल होता है। ठीक है, इनके बीच में क्या होता है, घर्षण बल होता है, जिसको फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, घर्षण। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा उत्पादन के दौरान हमारी मांसपेशियों की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की कमी होती है, तो सिक्स कार्बन अणु कितने कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है? तो हमारे शरीर में ऑक्सी श्वसन होता है, जिसके द्वारा ऊर्जा का उत्पादन होता है, किसके रूप में, एटीपी के रूप में। ठीक है, इसके कई स्टेप्स होते हैं। तो जो पहला स्टेप होता है इसको कहते हैं ग्लाइकोलिसिस। इसमें जब ऑक्सीजन की कमी होती है तो जो सिक्स कार्बन अणु है ये थ्री कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, थ्री। अगला क्वेश्चन है, जिस परमाणु की बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या पूर्ण होती है उसकी संयोजकता क्या होती है? तो आपको मालूम है संयोजकता क्या होती है। संयोजकता जो तत्व होते हैं वो इलेक्ट्रॉन या तो ग्रहण करते हैं या तो दान करते हैं, और ये क्यों करते हैं, अपनी बाहरी कक्षा को पूर्ण करने के लिए। ठीक है, बाहरी कक्षा में ये चाहते हैं कि आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए या दो इलेक्ट्रॉन हो जाए, तो बाहरी कक्षा को पूर्ण करने के लिए ये आपस में शेयरिंग करते हैं या विद्युत संयोजी बंध बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन का दान करते हैं उसके ऊपर प्लस का चार्ज आ जाता है, जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं उनके ऊपर माइनस का चार्ज आ जाता है। तो ये जो दान करते हैं या ग्रहण करते हैं ये क्यों करते हैं, बाहरी कक्षा को पूर्ण करने के लिए। और जिनकी ऑलरेडी पूर्ण है तो वो न दान करते हैं न ग्रहण करते हैं। ठीक है, तो इनकी जो संयोजकता होती है वो जीरो होती है। जो दान करते हैं, मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन दान किया तो इनकी संयोजकता क्या होगी, एक होगी। जो ग्रहण करते हैं, मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन इन्होंने ग्रहण किया तो इनकी भी संयोजकता क्या होगी, एक होगी। ठीक है, जितने इलेक्ट्रॉन दान करते हैं या ग्रहण करते हैं ये उनकी संयोजकता होती है। ठीक है, तो यहाँ पे जब दान नहीं कर रहे हैं और ना ही ग्रहण कर रहे हैं तो इनकी संयोजकता क्या होगी, वैलेंसी इनकी जीरो होगी। और जीरो वैलेंसी किनकी होती है, तो अट्ठारहवें ग्रुप के जितने भी तत्व हैं, अट्ठारहवें ग्रुप के जितने भी तत्व हैं उनकी जो वैलेंसी होती है जीरो होती है, क्योंकि इनकी बाहरी कक्षाएं पूर्ण होती है। जैसे कि हीलियम है तो इसकी बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है और इसके बाद जितने भी तत्व हैं अट्ठारहवें ग्रुप के उसके सब बाहरी कक्षाओं में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इनकी जो कक्षाएं होती हैं वो पूर्ण होती हैं। तो ना ये इलेक्ट्रॉन दान करते हैं ना ही ग्रहण करते हैं। ठीक है, तो इसलिए इनकी संयोजकता क्या होती है, जीरो होती है। और इसीलिए अट्ठारहवें ग्रुप के तत्वों को क्या कहते हैं, जीरो ग्रुप के तत्व भी कहते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी शून्य। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व अधिकतम इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है? तो इलेक्ट्रोनिगेटिव यानी कि विद्युत ऋणात्मक। तो जब पीरियोडिक टेबल में हम लेफ्ट से राइट जाते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है? बढ़ती है। और ऊपर से नीचे आते हैं ग्रुप में, अप से डाउन आते हैं तो क्या होती है? घटती है। ठीक है, तो यानी कि सबसे राइट साइड में विद्युत ऋणात्मकता सबसे ज़्यादा होगी और सबसे राइट साइड में अट्ठारहवां ग्रुप होता है। और अट्ठारहवां ग्रुप आपको मालूम है कि ये जीरो ग्रुप होता है। तो विद्युत ऋणात्मक का मतलब कि विद्युत ऋणात्मक जो तत्व होते हैं वो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं, लेकिन अट्ठारहवें ग्रुप के जो तत्व होते हैं ना इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं और ना ही जो है वो इलेक्ट्रॉन का दान करते हैं। ठीक है, तो ये जो है न विद्युत ऋणात्मक होते हैं अट्ठारहवें ग्रुप के तत्व, तो ना ही धनात्मक होते हैं। तो इसके पहले जो है सत्रहवां ग्रुप होता है जिसको हैलोजन ग्रुप कहते हैं, तो उसमें हमें देखना होगा। अट्ठारहवें ग्रुप को यहाँ पे छोड़ दीजिए आप। तो सत्रहवें ग्रुप में सबसे ऊपर होता है फ्लोरीन, फिर जो है क्लोरीन होता है। तो यहाँ पे ऊपर से नीचे बढ़ती है, सॉरी घटती है, तो सबसे ऊपर सबसे ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन तो सबसे ज़्यादा किसमें होना चाहिए? फ्लोरीन में। लेकिन सबसे ज़्यादा होता है क्लोरीन में। आप याद रखिएगा यहाँ पे एक, एक एक्सेप्शन होता है, अपवाद होता है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्लोरीन में होता है। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। वैसे भी यहाँ पे फ्लोरीन नहीं दिया गया है, अगर दिया भी होता तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है क्लोरीन। इसमें जो है इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता जो है सबसे ज़्यादा होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विलयन से कार्बन डाइऑक्साइड गुजरती है तो बनने वाले अवक्षेप का रंग कैसा होता है? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, और इसमें जब हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस पास कराते हैं, सी ओ टू पास कराते हैं, तो यहाँ पे बनता है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट का ये अवक्षेप प्राप्त होता है। ठीक है, अवक्षेप प्राप्त होता है और इसके अलावा वाटर बनता है। तो यहाँ पे पूछा गया है ये कैल्शियम कार्बोनेट का अवक्षेप किस कलर का होता है? तो सफ़ेद रंग का होता है। आपको पता है कैल्शियम कार्बोनेट जो है हमेशा सफ़ेद रंग का होता है। संगमरमर जो होता है, संगमरमर ये कैल्शियम कार्बोनेट ही होता है। और जो अंडे का ऊपरी खोल होता है इसका भी फॉर्मूला क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट ही होता है। तो सी ए सी ओ थ्री उसका भी फॉर्मूला होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवक्षेप किस कलर का होता है? सफ़ेद। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन है? तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन जो होते हैं उनमें कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, और जितने भी एल्केन फैमिली के कंपाउंड होते हैं वो जो है संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं, इनके लास्ट में एन लगा होता है, जैसे कि एथेन, मेथेन, ब्यूटेन, ये सब। ठीक है, तो इनमें जो है कार्बन कार्बन के बीच में हमेशा सिंगल बॉन्ड होगा। और एल्केन फैमिली के जितने भी कंपाउंड होते हैं उनका जो फॉर्मेट होता है वो इस तरह से होता है, C N H two N plus two, यानी कि अगर कार्बन का एन एटम है तो हाइड्रोजन के कितने होंगे? टू एन प्लस टू होंगे, टू एन प्लस टू। ठीक है, इसको अलग लिख दे रहे हैं, C N H two N plus two. तो यहाँ पे जो है कार्बन का एक एटम है तो हाइड्रोजन का दो एटम हो गया। तो यहाँ पे ये इस फॉर्मेट में नहीं है, क्योंकि कार्बन का अगर एक एक एटम है तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होने के लिए टू एन प्लस टू यानी कि एक का दो गुना दो हो गया प्लस टू यानी कि फोर। ठीक है, तो यानी कि सी अगर कार्बन का एक एटम है तो हाइड्रोजन कितना होना चाहिए? चार, तो C H four. C H four जो है संतृप्त हाइड्रोकार्बन होगा और ये क्या होता है? मीथेन इसको कहते हैं। ठीक है, तो ये जो है एल्केन फैमिली का कंपाउंड होता है और ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, लेकिन ये नहीं होगा। और सी टू एच सिक्स की बात करें तो सी टू एच सिक्स, तो कार्बन का अगर दो एटम है तो यहाँ पे ये जो है इसी फॉर्मेट को फॉलो करता है, क्योंकि टू एन प्लस टू क्या हो जाएगा? Two into two plus two यानी कि चार और दो छः। तो यहाँ पे हाइड्रोजन के कितने एटम है? छः हैं भी, तो यानी कि ये इस फॉर्मेट को फॉलो करता है कि कार्बन के अगर एन एटम है तो हाइड्रोजन के टू एन प्लस टू होने चाहिए। तो ये जो है संतृप्त हाइड्रोकार्बन होगा सी टू एच सिक्स। वैसे ये क्या होता है तो इसका आप पता लगा सकते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन इस तरह का हमने डिस्कस किया है कि कार्बन के अगर दो एटम होंगे तो क्या होगा, शुरू में एथ लगेगा और एल्कीन फैमिली का है सिंगल बॉन्ड होगा कार्बन कार्बन के बीच में, तो जो है लास्ट में क्या लगेगा, एन लगेगा, तो एथेन हो जाएगा। ये एथेन है, ठीक है, सी टू एच सिक्स। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.